दोस्तों, आज हम बात करेंगे brahmi ghrit के बारे में। देखिए, brahmi ghrit classical ayurvedic medicine है, जिसका इस्तेमाल दिमाग यानी ब्रेन से रिलेटेड जितनी सारी प्रॉब्लम्स हैं उसमें काफी असरदार जो है मेडिसिन है, काफी अच्छा फायदा करता है ये। तो आज की इस video में हमें brahmi ghrit के बारे में बात करेंगे, इसके फायदे क्या हैं, कैसे आपको लेना है, ingredients क्या है, ये सारी जानकारी जो है आज की इस video में आपको दूंगा। तो सबसे पहले अगर हम इसके ingredients की बात करें, यानी कि brahmi ghrit में क्या-क्या है, अगर इसकी बात करें तो देखिए इसका मेन इंग्रेडिएंट जो है brahmi है। इसके अलावा इसमें शंखपुष्पी, वच्छ, गाय का घी आदि इस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स जो है इसमें शामिल किए गए हैं। देखिए जितने भी इंग्रेडिएंट्स इसमें शामिल किए गए हैं ये सभी आपके ब्रेन के ऊपर काफी अच्छा काम करते हैं। तो इस brahmi ghrit के फायदे क्या हैं ये जानने से पहले अगर पहले हम इसके गुणों की बात करें तो यह आयुर्वेदानुसार वात और पित्तनाशक गुणों से भरपूर होता है। इसके अलावा memory booster, anti stress, anti depression और ब्रेन टॉनिक जैसे गुणों से भरपूर होता है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, चिंता, दिमागी थकान वगैरह आपको ज्यादा रहता है। अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि कुछ लोग थोड़ा सा काम करते हैं, थोड़ा सा अगर पढ़ लिख लिए तो उनको दिमागी थकान बहुत ज्यादा हो जाती है। तो उस कंडीशन में इसका बहुत अच्छा असर है वो देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर आपको स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, ज्यादा तनाव में रहते हैं तो उसमें फायदा करती है, आप इसको ले सकते हैं। और अगर आपको भूलने की बीमारी है, आप कुछ भी चीज जो है याद रखने में आपको मुश्किल होती है या भूल जाते हैं तो उसमें भी फायदा करती है। या फिर आप कंसंट्रेशन नहीं कर पाते हैं, चाहे वो आपकी पढ़ाई हो, जॉब हो, नौकरी हो, तो उस कंडीशन में भी काफी अच्छी है ये। ज्यादा चिंता में रहते हैं, हर वक्त कुछ सोचते रहते हैं, जिसकी वजह से आपको थकान महसूस होती है, तो आपके लिए बहुत अच्छा काम करता है। या फिर आपको बोलने में दिक्कत हो रही है या फिर उच्चारण में प्रॉब्लम होती है। कई बार देखा होगा आपने, कई लोगों को बोलने में दिक्कत होती है, जबान लड़खड़ा जाती है, तो इस टाइप की अगर प्रॉब्लम है तो उसमें भी फायदा करती है। नर्वस वीकनेस को भी दूर करता है, जिसकी वजह से मिर्गी वगैरह आने की जिनको प्रॉब्लम है उसमें भी इसका बहुत अच्छा काम है वो देखा गया है। तो यानी ओवरऑल दिमाग के ऊपर काफी बढ़िया काम करता है। ब्रेन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप इसको जो है ले सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से इसके जो है फायदे हैं। अब अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे कैसे लेना होता है, अगर इसकी बात करें तो देखिए 5 से 10 ग्राम इसको लेना होता है और इसको हम मैक्सिमम एक दिन में 2 बार तक है वो ले सकते हैं। और इसको जो है आप खाली पेट गुनगुने दूध के साथ है वो ले सकते हैं।
या फिर देखिए, अगर आपको दूध से प्रॉब्लम है, दूध के साथ नहीं लेना चाहते हैं, तो आप चाहें तो इसे गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं। लेकिन मैं तो आपको यही सलाह देना चाहूंगा कि आप इसे दूध के साथ ही लें। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है। लेकिन अगर बात करें बच्चों की, तो देखिए बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन तब भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। हालांकि इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है अगर आप इसे सही डोज में लेते हैं तो। तो दोस्तों ये थी brahmi ghrit के बारे में जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.